हेलो फ्रेंड्स मैं संगीता और स्वागत है आपका मेरे चैनल टेस्टी फूड विद संगीता में आज मैं आपके साथ तही और लौकी के ये बहुत ही टेस्टी डिलीशस पराठी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ये पराठे बनाना तो ये पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लौकी ली है ये मैंने छोटी लौकी ली है ज्यादा बड़े साइस की लौकी नहीं ली है लौकी को अच्छी तरीके से धो लेना है और धोने के बाद इसे आपको छ तो इस तरीके से आप इसे ग्रेट कर लीजे अगर आपको ये स्पेशल पराठे की रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा मेरी चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ में जो बैल आइकन है उसे जरूर प्रेस करें अब यहाँ पर ये लौकी को मैंने किसके त्यार कर लिया है अब इस लौकी को हमें निचोड लेना है इसमें जो भी पानी है वो हमें सारा हटा देना है और निचोड निचोड कर इस लौकी को अलग आपको एक कटोरी में रखते जाना है हमने यहां पर यह लौकी मोटे वाले ग्रेटर से खिसके त्यार किया है इसलिए इसमें कम पानी निकल रहा है अगर आप इसे बारिक वाले ग्रेटर से खिसते तो इसमें पानी थोड़ा जाधा निकलता इसमें से जो पानी निकलेगा ना उसे भी हम फैके कर ली है अब यह जो लौकी का पानी निकला है इसे हम एक कटोरी में अलग निकाल लेते हैं मैंने यहाँ पर ये धाई कप गेहुं का आटा लिया है और आटे में आपको डालना है नमक स्वाधनुसारिस में नमक डालें और इसे अच्छी तरीके से आटे में मिक्स कर दें और अब यहाँ पर इस आटे में मैं डाल रहे हूँ आदा कप दही यह फ्रेश दही है दही डालने से आपके लौकी के पराटे बहुत ही टेस्टी बनेंगे अब यह जो लौकी का पानी निकलाता वो भी मैंने इस आटे में डाल दिया है अब इस सबको अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका आपको डो त्यार करना है अगर आपके बच्चे लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरह के लौकी के पराठे बना कर भी उनको खिला सकते हैं ये पराठे बच्चे बेहत पसंद करेंगे अब यहाँ पर इस आटे को आपको अच्छी तरीके से चिटना कर लेना है अच्छी तरह गून नहीं से पराठे के लिए आटा ज़्यादा सौफ्ट नहीं लगाया जाता जैसा हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा हाड आटा हमें लगाना होता है अब यह डू मैने लगा लिया है तो इस पे थोड़ा सा हम गी लगा देते हैं और इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रख देते हैं और 10 मिनट बाद हम इससे पराठे त्यार करेंगे तो तब तक हम इस स्टफिंग बना लेते हैं स्टफिंग बनाने के लिए जो लौकी हमने घिसके निचोड के त्यार की थी वो मैंने एक बरतन में डाल दिया है और साथ में मैंने यहाँ पर लिये हैं ये तीन मीडियम साइज के आलू जिनको वॉयल करके छील के मैंने मैश कर लिया है वो इसमें डाल दिये हैं और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक इंच का अद्रक का टुकड़ा जिसे घिस लिया है एक बारी कटी हुई हरी मिर्च एक चमच कसूरी मेथी बारे कटा हुआ हरा धनिया आदा चमच लाल मिर्च पाउडर आदा चमच अजवाइन इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा आदा चमच दरदरी पिसी हुई सॉफ आदा चमच आमचूर पाउडर आदा चमच से थोड़ा कम गरम मसाला एक चथाई चमच हींग नमक स्वादनुसार अब इस सब को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है इसमें आलू डालने से लौकी को अच्छी बाइडनिक भी मिलेगी और पनाठे और भी जादा टेस्टी हो जाएंगी अब सबी चीजों को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर मिक्स कर लिया है तो अब यह हमारी जो स्टफिंग है वो बन के त्यार हो गई है अब जो आटा है उसने भी रेस्ट कर लिया है यह अच्छी तरीके से सैट हो गया है तो एक बार और इसे गूनते हुए हम चिकना कर लेते हैं और अब इस आटे से हम पराठे के लिए लोई बना कर त्यार करेंगे तो जितनी बड़ी लोई आप चपाती के लिए बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी हमें बनानी है क्योंकि हम इस टप पर आठे बना रहे हैं तो थोड़ी बड़ी लोई बना के त्यार करनी है तो यहाँ पर यह लोई मैंने बना के त्यार कर ली है यह देखिए अब इस लोई के उपर हम सूखा आठा लगाएंगे तो मैंने यहां पर यह क्याहूं का आटा इसके उपर लगा लिया है और इसे अब हमें बेलना है तो यहां पर बेलन की साथा से हम इसे बेल लेते हैं बीच में से ज़्यादा पतला नहीं करना है इसे थोड़ा सा बेल के हम त्यार कर लेंगे चरूरत के नुसार बीच बीच में आटा डस्ट करते जाएं और बस अब हम इसमें स्टाफिंग करेंगे तो ये स्टाफिंग इसके अंदर मैंने रख दी है और अब इसे हमें बंद करना है तो इस तरीके से आपको पराठी को पैक कर लेना है पुरा और अब इस तरह दबाते हुए जो उपर का हिस्सा है जो एक्स्टा आटा है उसे हमने हटा दिया है और ये पराठा त्यार हो गया है पहले बीच में से दबाएं और फिर सभी तरप से हमें दबाना है थोड़ा थोड़ा अब आटे में, सुखे आटे में इसे हमें अच्छी तरीक से लगा लेना है और पहले बीच में से दबाना है पिर सभी साइट से इस तरह इसको दबाना है और अब यह आप देख सकते हैं कि मैंने काफी बढ़ा कर लिया इसे इसे आटे में और अब यह जो extra type वो मैंने हटा दिया है और इसे बेल के हम तियार कर लेते हैं इस ठप परांठे बेलने के लिए एक तरफ से बेलन को आपको उपर ले जाना है और दूसरी तरफ से नीची की तरफ लाना है इससे परांठे फटते नहीं है परांठे बहुत ही अच्छे बिलके त्यार होते हैं और सभी तरफ से एक जैसे परांठे बिलके त्यार होते हैं अ पराठा डाल दिया है जो तरफ फिल हम गातरफ लगात है ये पराठा पराठा होगी लगाएंगे और इसके उपर भी हम घी लगाएंगे जब आप इस तरीके से पराथा बनाएंगे तो पराथा बहुत अच्छा फूला फूला बनके त्यार होगा अब यह आप देख सकते हैं कि हमारा पराथा फूल रहा है बहुत अच्छी तरीके पूल के त्यार हो गया है अब इसे दोनों तरब से हमें पलट पलट कर अच्छी तरीके से सेख कर त्यार करना है अब यहाँ पर दोनों तरब से मैंने पराठे को अच्छी तरह सेख लिया है अब हम दूसरा पराठा भी इसके उपर डाल देते हैं और जब यह एक तरब से सिख जाए तो इसे पलट दीजे और फिर आप घी लगा दीजे और दूसरी तरब से भी इसे घी लगा कर सेख लीजे सभी तरब से अच्छी तरह सेख कर इसे त्यार करना है बहुत ही अच्छे लगते हैं टेस्ट में बहुत ही जबर्जस्त होते हैं रौकी के पराvit एक अगर जरू ट्राइब कीजएगा यह नहीं के लिप-डी बना गया थे पना पनाफ्टी को एदर से पलлять दिया आँ officers क। और पराठी को दबा दबा कर अच्छी तरीकी से आप सेख लीजिए तो बस अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं इसी तरह सारे पराठी आपको सेख के त्यार करने हैं इन्हें आप तही सोस चटनी सब्जी किसी के भी साथ खा सकते हैं रेस्पी पसंद आई लाइक पर नेवाद